Elite Study प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे भारत में जो लोकसभा के चुनाव प्रस्तावित थे उसकी जो आचार संहिताएं लगनी थी। तो आज 16 मार्च 2024 को आपने देखा होगा eci के द्वारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें पूरा का पूरा ब्रीफ कर दिया गया है कि पूरे भारत में सात चरणों में लोकसभा के चुनाव होंगे। इसी के साथ में जहाँ जहाँ पर विधानसभा के चुनाव भी प्रस्तावित थे, जिन विधानसभाओं का समय पूरा हो रहा था उनका भी यहाँ पे शेड्यूल रिलीज़ किया गया है। और सबसे बड़ी बात, हिमाचल प्रदेश में आपने देखा होगा छः विधायकों का निलंबन हुआ था। तो अब देखिए उपचुनाव की सूची में हिमाचल प्रदेश के इन छः विधानसभा सीटों का नाम भी डाला गया है। इस वीडियो में हम बात करेंगे आचार संहिताएं क्या होती है, किस तरह से इम्प्लीमेंट होती है और विशेष तौर पर हिमाचल प्रदेश में कब लोकसभा के चुनाव होने प्रस्तावित है। यदि हम बात करें तो वर्तमान समय में भारत विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का प्रतिनिधित्व करता है। तो ऐसे में देखिए एक बहुत बड़ी चुनौती होती है, विविधताओं में हमारा भारत समाया हुआ है। तो इसमें सात फेजों में आपने याद रखना है। बहुत से आपको देखिए अब इलेक्शन से संबंधित प्रश्न भी जो आपके आने वाली परीक्षाएं होंगी उसमें देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आप याद रखिएगा कि ये सेवन फेजेस में चुनाव करवाए जा रहे हैं, ताकि देखिए जब चुनाव होते हैं तो इसमें बहुत सी मशीनरीज होती है, सिक्योरिटी फोर्स होती है और भी बहुत सी इक्विपमेंट्स होते हैं जो इस इलेक्शन में यूज़ होने होते हैं। तो सरकार एकदम से यदि पूरे के पूरे भारत में करवा दें तो इन सारी चीज़ों की बहुत बड़ी आवश्यकता रहती है। तो इसी के संदर्भ में फेजेस में चुनाव करवाए जाते हैं और कई जगह पर देखिए कोई फेस्टिवल होता है, कोई एग्जामिनेशन होता है, उन सारी चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है ताकि किसी भी तरह से जो हमारा परसेंटेज ऑफ वोटर है वो प्रभावित ना हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोग यदि मतदान करेंगे तो अच्छे प्रतिनिधित्व आएंगे, अच्छे प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि मिलेंगे, तो आपको अच्छी एक गवर्नमेंट मिलेगी, अच्छी गवर्नमेंट होगी तो अच्छी शासन व्यवस्था मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड रहती है। यहाँ पर आपने याद रखना है जितने भी ये चुनाव करवाए जाते हैं इनके पीछे एक एक्ट बनाया गया है जिसे आरपीए एक्ट कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है RPA stand for representation of the people act. 1950 में एक्ट बना था और 2021 में इसमें अमेंडमेंट भी किया गया, ये भी आपने याद रखना है। देखिए इसी एक्ट के अकॉर्डिंग टू आप देख रहे होंगे election commission of India को शक्तियाँ दी गई है कि आपने ट्रांसपेरेंट होके फेयर चुनाव करवाने हैं और भारत में भी करीब सत्रह लोकसभाओं के लिए चुनाव हो चुके हैं। इसके अलावा अनगिनत विधानसभाओं के लिए election commission of India चुनाव करवा चुका है। तो आरपीए एक्ट ये सारी शक्तियाँ देता है चुनाव के इलेक्शन कमिश्नर को कि वो चुनाव के लिए बिल्कुल जो भी उनका एक नियमावली है उसके अंतर्गत देखिए विभिन्न तरह के डिपार्टमेंट्स के लोगों को डिप्लॉयमेंट करके यहाँ पे चुनाव करवाए जाते हैं। तो आप ये शेड्यूल देख रहे होंगे पूरा का पूरा यहाँ पर इसमें हम आपको विशेष तौर पे इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश से। तो यहाँ पे सेवन फेजेस की यदि हम बात करें तो सेवन फेजेस का आप देख रहे होंगे कि by-election का एक चार्ट यहाँ पे तैयार किया गया है। तो इस चार्ट के अकॉर्डिंग टू हम बात करें तो यहाँ पे देखिए हिमाचल प्रदेश का नाम भी लिखा गया है और हिमाचल प्रदेश की वो छः कंस्टिट्यूंसीज आप यहाँ पर देखेंगे तो उनके नाम है धर्मशाला जो कि कंस्टिट्यूंसी नंबर अठारह है, लाहौल स्पीति इक्कीस एस टी के लिए रिजर्व है, सुजानपुर थर्टी सेवन है, वर्सा थर्टी नाइन है, गगरेट फोर्टी टू है, कुटलैहड़ फोर्टी फाइव है। तो ये छः वो विधायक है जिन्हें निलंबित किया गया है कांग्रेस पार्टी के द्वारा। अब यहाँ पे उपचुनाव होने प्रस्तावित है। इसी के बीच में आप देख रहे होंगे कि अभी तो हाल ही में ये लोग कोर्ट भी गए हुए हैं, तो कोर्ट का डिसीजन क्या आता है। तो यहाँ पे देखिए कोर्ट से यदि डिसीजन इनकी फेवर में आता है तो हो सकता है ये उपचुनाव स्थगित कर दिया जाए, इसके ऊपर जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविज़न होगा वो फॉलो करना पड़ेगा। तो यहाँ पे यदि हम बात करें तो देखिए सात पाँच दो हज़ार चौबीस एक बहुत ही महत्वपूर्ण डेट है, क्योंकि देखिए उस दिन क्या होगा, उस दिन एक नोटिफिकेशन जारी की जाएगी जो कि गजट नोटिफिकेशन जिसे कहा जाता है। इसी के अकॉर्डिंग टू ये चुनाव होने प्रस्तावित होते हैं। फिर देखिए चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस तक लास्ट डेट ऑफ नॉमिनेशन है, फिर नॉमिनेशन करना होगा। ये जो हमारे छः कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे, और लोकसभा के लिए भी देखिए इसी सिस्टम को फॉलो किया जाएगा हमारे इस प्रदेश में, क्योंकि एक ही दिन वोटिंग होगी, क्योंकि छोटा सा प्रदेश है, बार बार यहाँ पे वोटिंग नहीं होगी। तो यहाँ पे आप देखिएगा जो दूसरी डेट है चौदह पाँच दो हज़ार चौबीस, तब तक देखिए यदि कोई निर्णय कोर्ट की तरफ से इनको रिलीफ मिलती है तो सही है, नहीं तो इन्हें देखिए क्या करना पड़ेगा, अपना कैंडिडेचर फाइल करना पड़ेगा, उम्मीदवार के रूप में अपना जो पर्चा होता है वो भरना पड़ेगा, नहीं तो फिर इनकी आगे देखिए यदि उन्हें चुनाव लड़ना होगा तो उसके लिए योग्य नहीं होंगे। Date for scrutiny of nomination पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस रखी गई है। Last date of withdrawal of candidature, तो यहाँ पे देखिए सत्रह पाँच दो दिन दिए गए हैं, तो सत्रह पाँच दो हज़ार चौबीस को विदड्रॉ कर सकते हैं। और याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में एक जून 2024 को लोकसभा तथा विधानसभा की जो छः सीटें हैं यदि चुनाव होते हैं तो ये चुनाव होंगे। तो ये देखिए एक बहुत ही आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि एक छः सेवन्थ फेज़ में, अंतिम फेज में हिमाचल प्रदेश में चुनाव है। तो अभी देखिए मार्च चल रहा है, फिर आपका अप्रैल आएगा, मई आएगा और जून आएगा, करीब ढाई तीन महीने हिमाचल प्रदेश भी अब code of conduct में ही निकलने वाले हैं। डेट ऑफ काउंटिंग चार छः दो हज़ार चौबीस को काउंटिंग होगी। Date before which election shall be completed, तो छः छः दो हज़ार चौबीस तक code of conduct रहेगा। बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है इलेक्शन कमीशन की तरफ से। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे छः जून 2024 को फिर अंततः code of conduct हटेगा और सरकार फिर से, जैसे आप देखते होंगे, इस तरह का काम आपको यहाँ पर देखने को फिर से मिलेगा। तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश में आपको सेवन्थ फेज में एक जून 2024 को वोटिंग करनी है। सबसे बड़ा प्रश्न यहाँ पे एक और होगा कि आखिरकार जो आपकी प्रतियोगी परीक्षाएं वर्तमान समय में चल रही है उसका क्या होगा। देखिए हमारी टीम आपको बार-बार इसके ऊपर अपनी अपडेट्स देते रहते हैं कि देखिए जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ होती है, ऑटोनॉमस बॉडीज़ होती है, जैसे हमारे पास H P P S.
Shimla है, हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग है, इनकी फंक्शनिंग के ऊपर code of conduct का कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि ऑटोनॉमस बॉडी है, ये किसी सरकार के पक्ष में काम नहीं करती, इनका काम है ट्रांसपेरेंट और फेयर तरीके से रिक्रूटमेंट प्रोसेस को आगे बढ़ाना। तो जो इनकी एग्जिस्टिंग में एडवर्टीजमेंट है, एग्जिस्टिंग में जो एग्जामिनेशन का शेड्यूल जारी किया जाता है, वो सारा आपका ऐसे ही चलता रहेगा। जैसे हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश में आपको अभी जो बैंकिंग का एग्ज़ाम है, वो बैंकिंग जैसे कोऑपरेटिव बैंक में 232 पदों के लिए एप्लीकेशंस मांगे गए, आपका एग्ज़ाम डेफिनेटली होगा। उसके बाद अलाइड सर्विसेज की यदि हम बात करें तो उसका भी शेड्यूल जारी हो सकता है, क्योंकि देखिए बहुत लंबा समय है, ढाई तीन महीने, और हिमाचल प्रदेश में तो चुनावी जो गतिविधियां हैं, यदि हम बात करें जो फॉर्मेलिटीज़ है इलेक्शन कमीशन की जो फिलअप करनी होती है कैंडिडेट्स को, वो तो मई महीने से शुरू होनी है। तो उसके बीच में देखिए हल्के फुल्के जो भी नियम्स होते हैं eci के मॉडल code of conduct का है, रिपोर्टिंग करनी है, वो सारी चीज़ें चलती रहेगी। मतलब हमारी प्रिपरेशन चलती रहेगी। जो इलेक्शन का हमारा दौर शुरू होगा वो मई महीने में ही होगा और जून छः तक वो समाप्त हो जाएगा। तो ऐसे में देखिए आपका जो पीजीटी का एग्जामिनेशन है हम हिमाचल प्रदेश में देख रहे हैं, जिसका शेड्यूल भी अभी जारी कर दिया गया है। हो सकता है सेट का शेड्यूल भी जारी हो जाए HPPSC Shimla की तरफ से, तो आपकी पढ़ाई चलती रहेगी। बस ये तो आ, ऐसा कहें कि जो नई भर्तियां हैं शायद वो नहीं होगी यहाँ पर, लेकिन जो पुरानी भर्तियाँ हैं वो आपकी एजिट चलती रहेगी। तो बस आप इस इस तीन महीने के समय को आप यूटिलाइज़ कीजिए। आपने पढ़ना कैसे है, आप अपने आप को इतना सिक्योर कीजिए कि जब code of conduct खत्म होगा उसके बाद जो हिमाचल प्रदेश में और भर्तियां आपको देखने को मिलेगी, तो आप उन भर्तियों के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। देखिए बैंकिंग सेक्टर में आपको मैथ पढ़ना है, रीजनिंग पढ़नी है, इंग्लिश पढ़नी है। यदि आप एच एस जैसी बड़ी परीक्षाओं की तैयारी करें तो आपको वर्ष भर के Current Affairs पढ़ने होते हैं, आपको इकोनॉमिक सर्वे है, बजट है, Indian history, polity, economy, geography है, जनरल साइंस है, सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। तो देखिए आप बहुत से बच्चे आजकल क्या करते हैं, कोचिंग के ऊपर जाते हैं, वहाँ पे हज़ारों रुपए और हिमाचल से बाहर जा कर के तो लाखों रुपए खर्च करते हैं, लेकिन उन्हें फिर भी फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो इसके पीछे देखिए हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी। आप कुछ मत कीजिएगा, सिंपली इस वेबसाइट पे जाइए Elite Study co dot in. यहाँ पर आप देखेंगे इस वेबसाइट पर आपको कुछ ऐसी किताबें मिलेगी जो हिमाचल प्रदेश की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होती है, क्योंकि इन किताबों को ऐसे अध्यापकों के द्वारा और ऐसी एक टीम के द्वारा बनाया गया जो कि मूलतः हिमाचल से ही संबंध रखती है और इस तरह की जो एग्जामिनेशन है उनको क्वालिफाई करने का उनके पास अपना सेल्फ एक्सपीरियंस भी है। तो आप देखिए इस code of conduct के बीच में अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइएगा, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.